Friends, स्वागत है आप सभी का, You and I के अंदर इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताने बाला हूँ Renault Triber के Genuine SZRs के बारे में जैसे कि आपको पता है, भारत में Renault को काफी टाइम हो चुका है हुए जब भी कोई गाड़ी ये लॉंच करते हैं वो अच्छा कासा परफॉर्म करती है दो फेमस मोडल है इनके Renault Quid and आपकी Renault Duster अभी इन्होंने हाली में लॉंच किया इसी मही ने एक हफते पहले, Renault Triber जो कि जिसके फीड़बैक काफी अच्छे मार्केट में आ रहे हैं उसका एक मातर कारण ये है कि आपको 5 theater के लावा 7 theater का expansion का option मिल रहा है उस गाड़ी के अंदर and जो range रखा गया है वो काफी कम है लाइक 4 लाग से गाड़ी आपकी start है maximum आपको on-road पढ़ जाएगी 7 लाग रुपे की and उसके अंदर आपको 7 theater का option मिल जाएगा याने की cheapest MPV car इंडिया के अंदर MPV का मतलब होता है multi-purpose vehicle आप उसको office भी लेकि जा सकते हो आप technique भी लेकि जा सकते हो आप अपनी सारी family को लेकर की भी कहीं गुमने के लिए जा सकते हो गाड़ी में enough space दिया गया है like 665 reader का boot space आपको दिया गया है जो कि आपने आप में काफी बड़ा है गाड़ी को बनाया गया है CMS platform के ओपर CMS को full form होता है आपका common module family इस platform को develop किया से jointly Nishan, Mithubushi and Dranon ने मिलकर के यानि की future में जो ये गाड़ी आप बनाएंगे इस segment की उनका platform सेम होगा कि वल features and body में अंतर कर दिया जाएगा इससे इनकी लागत कमाई ही क्योंकि ये तीनों company एक ही platform पे अपनी गाड़ीया बनाने बाली है मैं से पहले आपको SDRs के बारे मताना स्टार्ट करूँ आप सभी से request है मेरा personal, मेरा जो opinion है वो यह है कि आप प्लीज अगर रही गाड़ी लेते हो तो local aftermarket SDRs की तरफ मज जाये करो because भले ही वो आपको सस्ती बढ़ रही है आपको कुछ warranty वगरा में पे नहीं मिलेगी dealer ने आपको warranty दे भी दी तो जब खराबी आएगी तो आप हक से उसे बात नहीं कर पाओगे replacement को ले करके अगर आप लेते हो SDRs को dealer के यहां से याने की showroom से तो आपको मिलती है warranty and genuine bill बिल के आधार पे अगर आपको future में कुछ खराबी आ रही है आपको लग रहा है quality खराब है आप dealer से बात करके बिल दिखा करके हक से अपना replacement मांग सकते हो इससे पहले वीडियो आपको दिखाना स्टार्ट करूँ SDRs के बारे में आप सभी से request है प्रीज इस चैनल को like and subscribe करना बिल्कुल न भूलें बेकॉस इस चैनल के जितने भी वीडियो आपको दिखेंगे वो सारे automobile industry के होते हैं अगर आप existing car owner हो या फिर आप future में car लेने की planning कर रहे हो तो ये सारे वीडियो आपके बहुत काम आने वाले हैं अपनी car को update करने में उसको maintain करने में या फिर अगर आप future में नई car ले रहे हो तो आपको better idea दे देंगे कि क्यासे आपको negotiate करना है कौन सी गाड़ी आपके लिए बहतर रहेगी तो चलिए start करते हैं original accessories के बारे में बताने से पहले आपको मैं गाड़ी के दाम दिखा देता हूँ basic model है आपका RxC वो पढ़ेगा 4.95 lakhs का RxL आपको पढ़ेगा 5.49 lakhs का RxT आपको पढ़ता है 5.99 lakhs का top model आपका RxZ आपको पढ़ेगा 6.49 lakhs का X showroom Delhi कीमत इसमें insurance cost वोगेरा additional है यह जो personalization का पहला slide आप देख पा रहे है यह आपकी full flashed गाड़ी है सारो accessories लगाने के बाद like इसमें chrome insert fix किया गया है side में door पे cladding लगी हुई है allowable आप देख पा रहे है yellow color का है उपर आपको carrier दिख रहा है इसके लगा छोड़ी accessories हैं अंदर और बाहर की जो आपको मैं आगे दिखाने वाला हूँ पहली accessory है आपकी allowable insert यह allowable आपको गाड़ी की साथ नहीं मिलता आपको अलग से लेना पड़ेगा अगर आपको यह पसंद आता है तो डाम आपको showroom में पता देगा officially डामों के बने गाड़ी अभी company ने पताया नहीं है यह आपका silver and black color के insert की साथ में है अगर आपको पसंद आता है तो आप ordinary आपके wheel की जिगे पे इस allowable को ले सकते हो दूसरा option आपको मिल रहा है yellow, white and sorry, yellow, black and silver ascent के अंदर दूसरा allowable इसको आप ले सकते हो अकसर company गाड़ी उसी color में दिखाती है advertisement जिसमें यह गाड़ी अच्छी लग रही हो यलो में अपने को ट्रेबर चता दिखा रही है advertisement में रैनो के द्वारा इन्होंने yellow color में ही allowable दिया है जो ही काफी अच्छा option है अगर आप yellow color लेने की planning करते हो तो इसके लावा अपने को मिल रहे हैं graphics तीन तरह के, यह graphics basically sticker होते हैं simple language में तीन तरह के option है मारे पास cross, triangle and gradient आप इन सारे stickers को, graphics को चोरूम से ले सकते हो अगर आपको गाडी का appearance और enhance करना है तो इसके लावा आपको लता है wind deflector with chrome insert wind deflector with black insert and roof carrier roof carrier आपके काम आएगा अगर आप लंबी दूरी के लिए traveling करते हो, family के साथ तो वैसे chrome insert deflector काफी अच्छा लग रहा है आकरशक लग रहा है इस पर चो metal का finish है काफी बैतरीन है and यह आपके काम आएगा अगर बारिश के टेम आप हलकी सी wind नीशे करते हो तो हवा तो अंदर आएगी बट deflector की वज़े से अंदर बारिश का पानी नहीं आएगा फिर आपको मिलता है body side cladding का option body side cladding आपके लिए बहुत ज़रोरी है नई गाड़ी आप ले रहे हो side cladding आपके दरवाजे को बचाती है गाड़ी के किसी भी तरीके के scratch को लगने से अगर आप गाड़ी को market वगेर है में या congested area में लेके जाते हो तो इसके लावा आपको मिल रहा है spoiler spoiler गाड़ी की look को enhance करता है इसके लावा ये गाड़ी को safe भी रखता है गंदे पानी से जब पहली बारेश होती है तो काफी जो मिट्टी के काड़े हो पानी के साथ मीची गरते है सिद्धे वो आपकी window पे नहीं पढ़ेंगे पीशे वाले deflector आपका जोगी spoiler है sorry काफी हाथ तक उस पानी को रोक लेता है तो अगर आपकी गाड़ी में वाइपर नहीं आपने basic model लिया तो आपको तब भी clarity बैटे तरीके से नजर आएगी इसके एलाब आपको मिल रहा है Bumper Corner Protector Black Bumper Corner Protector Chrome Insert and Mud Flaps इन तीनों में से Mud Flaps आपके लिए must है आपको लेना ही चाहिए विकास जब गाड़ी चलती है तो पाईये में कंकड फसके कई बार पीछे की गाड़ी पे हिट करते हैं बाइक पे या कार पे जो की डैमेज कर सकते हैं उनको उनकी गाड़ी को और वो फाउतु में आपसे बहस करेंगे फाइदा नहीं है इसके लाब आपको मिल रहा है Rear Bumper Cladding with Red Garnish यह काम का है विकाज जब अंधिर में कोई गाड़ी लाइट मारेगी तो यह reflection करता है Fender Cladding मिलेगा आपको Door Save करने के लिए जो आपके पईयों के उपर लगा हुए Plastic and Car Cover Car Cover by default ट्रेनो आपको Silver Color में ही offer कर रहा है इसके लाब आपने को मिलता है Front Grill Chrome Garnish Head Lamp Chrome And अपने को मिल रहा है Tail Lamp Chrome Tail Lamp Chrome अपने लिए अच्छा option है अगर हमने डार कलर में गाड़ी को लिया तो यह Tail Lamp Chrome काफी हद तक आपकी Daylight के Appearance को enhance कर देता है Head Lamp Chrome मुझे कुछ खास नहीं लगा Door Handle Chrome काम का है Handle आपके गंदे नहीं होंगे अगर आपने इसको लगाया हुआ है तो OVRM Chrome, Tail Gate Chrome And Window Frame Kit इसमें ORVM Chrome काफी काम का है Because यह सेफ करता है आपके ORVM को अगर पास से कोई गाड़ी आपकी सीच्छे पे लगती है तो ORVM Chrome डेमेज होगा और आपका Paint वगेर नहीं चूटेगा इसके लाब आपने को Option मिल रहा है Ambient Lightning का Illuminated Logo मिल रहा है Ambient Lightning मिल रही है डिक्की में आपको इसके लाब आपको मिल रहा है Illuminated Gear Knob इन सब में से में को Illuminated Logo मस्ट लगा अपने को लेना चाहिए Because Security Feature है गाड़ी का Logo तो चुमा की रहा है अंदेरे में आपकी गाड़ी दूर से नजर भी आएगी इसके लाब आपने को मिलता है ORVM Blinker, Puddle Lamp and Illuminated Scuff Plate इन तीनों में से मुझे Puddle Lamp बैस्ट लगा Because यह आपके ORVM में फिक्स हो जाएगा And अंदेरे में अगर आप गाड़ी रोकते हो यह जो light road पे पड़ती है तो आपको नजर आता है बारिश के ओगरा के मौसम में कि कहीं आप कीचर में पाहूं तो नहीं आपको नजर आजाएगा जमीन पर कीचर तो नहीं है इसके लाब आपने को Reno offer कर रहा है 6 तरह की mats Black, Beach and Designer Mat PVC Transparent, PVC Transparent दुबारा 3D mat इसके बाद मेरे को अच्छी लगी 3D mat because 3D mat flat नहीं है बागी ordinary mats की तरह सारी गंदगी जूते वगरा की आपके इसमें गिरेगी और आप इसको normal tray की तरह जैसे आपका cup का tray होता है चायवाला इसको उलट सकते हो trunk mat काफी अच्छा काम की है हमारे because guardian लोग traveling करने के लावा समान ढोने के लिए यूज़ करेंगे like सब्जी औगेरा normal जो डिलिघर की समान होता है तो गंदरी डिक्की में नहीं होगी आप mat को उठा के सभाई सारी कर सकते हो mat को भाहर जाड़ सकते हो अपने को मिल रहा है first pin segment IRVM cover आपका जो आगी का mirror है back side दिखने के लिए इसके लिए आपको cover मिल जाएगा इसके लावा आपने को मिल रहा है gear diesel chrome and roof lamp chrome ये दुनों chrome गाडी के look को enhance करते हैं अंदर से आपको decide करना होगा क्या आपकी काम का है वैसे मेरा personal favorite roof lamp chrome है इसके लावा reno tribal के लिए offer कर रहा है 5 designs में seat मेरी personal favorite है red color वाली क्योंकि ये long lasting है इसका थोड़ा सा color ऐसा है क्यों पुराणी लगेगी नहीं 3 साल के बाद silver में को अच्छा लग रहा है बट में को doubt है कि तो 3 साल के बाद ये cover कैसा केगा गारी में इसके लावा आपको 2 seats के option और मिल रहे है जो designer है red and silver जैसा कि आपको मैंने बुला red मेरा favorite है आप देख लीजी आपको कौन सा अच्छा लग रहा है आप इसको अलग से ले सकते हो accessories के रूप में आपको authorized के रूप पे मिल जाएगा कास बात ही है कि इनपे reno printed भी है तो ये गाड़ी के appearance को काफ़ी enhance कर देंगे and गाड़ी जाएगा sharp and अच्छी लगेगी जितनी भी आज़रीज आपको मैंने दिखाई इसको चार category में divide कर रखा है SUV pack, chrome pack, essential pack essential pack तो लेना ही पड़ेगा must होता है मतब कोई जबरस्ती नहीं है बड़ इसके भीना गाड़ी अधोरी लगेगी urban pack आप इन सब में से decide कर सकते हो list मना के अगर आप private लेने की planning कर रहे हो तो कि कौन सा pack आपके लिए best है और आप सको ले सकते हो एक बार में last minute, thank you so much for watching guys आप सब भी से request है अगर आप existing car owner हो तो या फिर आप future में कोई car नहीं लेने की planning कर रहे हो तो thank you so much for watching अपना ध्यान रखिये